जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी का स्वागत है मेरे hema ke vrat katha upay चैनल में। दर्शकों, आज की इस वीडियो में हम आपको झाड़ू के उपाय बताने वाले हैं। झाड़ू के इन टोटकों से माला माल हो जाओगे आप, बना रहता है माता का लक्ष्मी का आशीर्वाद। इन छोटी छोटी बातों से, छोटे छोटे नियमों से आप माला माल हो जाएंगे, करोड़पति बन जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में ऑल को प्रेस करें मेरी इसी तरह की उपाय और कथा की वीडियो प्राप्त करने के लिए। घर में रखी कई चीज़ों में माँ लक्ष्मी का वास होता है। इन्हीं में से एक झाड़ू। झाड़ू को इस्तेमाल हर घर में होता है। मानता है कि झाड़ू में माँ लक्ष्मी का वास होता है, इसलिए झाड़ू का कभी भी अपमान नहीं करना चाहिए। झाड़ू के कई नियम और टोटके कहा जाता है कि जहाँ पर साफ सफाई का पूरा ध्यान रखा जाता है वहाँ लक्ष्मी जी की कृपा हमेशा बनी रहती है। घर में झाड़ू रखने से लेकर घर से बाहर फेंकने तक कुछ नियम बताए गए हैं। यदि आप इन नियमों का पालन करते हैं तो ऐसे में माँ लक्ष्मी की कृपा आपके घर पे हमेशा बनी रहेगी। आइए जानते हैं झाड़ू के कुछ नियम और कुछ टोटके। यदि घर में आप नई झाड़ू लाएं तो पुरानी झाड़ू को तुरंत ही ना फेंकें, क्योंकि ऐसा करना बहुत ही अशुभ माना जाता है। हिंदू धर्म के अनुसार पुरानी झाड़ू को हमेशा होलिका दहन, अमावस्या या शनिवार के दिन ही फेंकना चाहिए। दूसरा, पुरानी झाड़ू को एकादशी, गुरुवार या शुक्रवार के दिन नहीं फेंकना चाहिए, क्योंकि इस दिन माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। कहा जाता है कि इस दिन झाड़ू को फेंकने से लक्ष्मी जी नाराज हो जाती हैं, जिससे आपके घर में दरिद्रता का वास हो जाता है। तीसरा नियम, स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में झाड़ू दिखाई देना अशुभ माना जाता है। यह आर्थिक नुकसान के संकेत होते हैं। यदि आपको सपने में झाड़ू दिखाई दे तो आप थोड़ा सतर्क हो जाएं और एक नई झाड़ू ला करके मंदिर में दान कर दें। चौथा नियम, हिंदू धर्म के अनुसार अगर किसी बीमार व्यक्ति की बीमार बीमारी लंबे समय से ठीक नहीं हो रही तो गुरुवार के दिन सुबह घर पर झाड़ू लगाने के बाद गंगाजल का छिड़काव करें। ऐसा करने से बीमार व्यक्ति जल्द ही ठीक होने लगता है। अगला नियम, पुरानी झाड़ू को हमेशा घर में कहीं छिपा कर रखना चाहिए। इसके अलावा झाड़ू को गलती से जलाना नहीं चाहिए। इसके अलावा पुरानी झाड़ू को ऐसी जगह रखें जहां किसी के पैर ना लगें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी का वास होता है। झाड़ू को जलाना नहीं चाहिए, सिर्फ होलिका दहन में ही फेंकना चाहिए। होलिका दहन की आग अलग होती है, वैसे जलाना नहीं चाहिए कभी भी। तो इस तरीके से झाड़ू को रखना चाहिए। अब हम आपको बताते हैं धन प्राप्ति का उपाय। झाड़ू के साथ आपको क्या करना चाहिए। देखो, आपको जब भी नई झाड़ू लेकर आएँ, नई झाड़ू को हमेशा उस दिन लेके आएँ, उसी दिन उस झाड़ू से ना झाड़ें। इससे सोमवार, इतवार या मंगलवार के दिन से झाड़ना चाहिए।
या किसी भी दिन लाते हैं तो उसी टाइम ना झाड़ें, सुबह के टाइम से उसको झाड़ना चाहिए। और झाड़ने से पहले उस पर थोड़ी सी रोली या हल्दी का टीका लगाएं, क्योंकि उसमें माता लक्ष्मी का वास होता है, उसकी पूजा करें। और पांच गांठ कलावे की कलावे में लगाकर झाड़ू से बांध लें और एक छोटी छोटा सा कलावा झाड़ू के बीच में, बीच वाली जो पीछे की साइड होती है, बीच में झाड़ू की सीखों में बांध दें। इससे माता लक्ष्मी का वास सदैव बना रहता है, हमेशा माता लक्ष्मी प्रसन्न रहती हैं और कभी भी घर में धन की कमी नहीं आती, कभी भी दरिद्रता नहीं रहती, कंगाली नहीं रहती। इस इन नियमों से अगर आप झाड़ू को इस्तेमाल करते हैं या झाड़ू झाड़ते हैं, इन नियमों को करते हैं, तो आपके घर में माता लक्ष्मी का वास सदैव रहेगा। ओम नमः शिवाय।